दोस्तों आज हम जानेंगे अगर आपके पास भी जनधन का SBI bank account है, ऑलमोस्ट सभी के पास जनधन का अकाउंट होगा ही होगा। जो स्टूडेंट है ज़्यादातर जनधन अकाउंट को यूज़ करते हैं और SBI में बहुत सारे जनधन यूजर्स हैं और आप भी एक जनधन अकाउंट यूजर हैं तो इस वीडियो को कंप्लीट देखिएगा। इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि जनधन का जो डेबिट कार्ड है उस डेबिट कार्ड का ट्रांजैक्शन लिमिट कितना है, ऑनलाइन लिमिट कितना है, उस डेबिट कार्ड का इशू चार्ज कितना है, उस अकाउंट में कितने बैलेंस डिपॉजिट कर सकते हैं, सारा कुछ वीडियो में मैं डिटेल्स में कवर किया हूँ, एक ही पार्ट को मिस मत करना। उससे पहले अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें, because motivation मिलता है इस तरह के कंटेंट क्रिएट करने के लिए। चलिए फ्रेंड्स बिना देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, जनधन का जो ये ATM card है जिसको हम डेबिट कार्ड बोलते हैं, ये एक बेसिक डेबिट कार्ड है। इस डेबिट कार्ड से आप सिर्फ डोमेस्टिक यूज़ कर सकते हो, इंटरनेशनल आप इस डेबिट कार्ड को कहीं भी यूज़ में नहीं ले सकते। डोमेस्टिक बोले तो इंडिया के अंदर आप कहीं भी इस कार्ड से ट्रांजेक्शन कर सकते हो, ऑनलाइन या ऑफलाइन कहीं भी। लेकिन इस कार्ड को आप इंडिया से बाहर सोचोगे यूज़ करने के लिए तो यूज़ नहीं कर पाओगे, क्योंकि ये बिल्कुल बेसिक डेबिट कार्ड है जिसको हम लोग डोमेस्टिक डेबिट कार्ड बोलते हैं। ठीक है, अब बात करते हैं इस कार्ड से ट्रांजैक्शन लिमिट कितना है ATM से और ऑनलाइन। तो देखिए अगर आप किसी भी ATM machine से इस मतलब पर डे की बात करूँ, 24 आवर्स पर डे की बात करूँ, तो इस डेबिट कार्ड से आप सिर्फ 10,000 तक विड्रॉ कर सकते हो। 10,000 से ज़्यादा आपको विड्रॉ करने का ऑप्शन नहीं मिलेगा। एंड ऑनलाइन अगर आप ई कॉमर्स पर शॉपिंग करते हो लाइक अमेजन, फ्लिपकार्ट, मिंत्रा या कहीं भी किसी ऐसे प्लेटफॉर्म जहां आपको उस डेबिट कार्ड से पेमेंट करने की आवश्यकता आ जाए, तो आप उस डेबिट कार्ड से ऑनलाइन भी 10,000 तक ट्रांजैक्शन कर सकते हैं। 10,000 से ज़्यादा ट्रांजैक्शन करने का इसमें फैसिलिटी नहीं मिलती है। अब बात करते हैं, मान लीजिए आप इस डेबिट कार्ड जो यूज़ कर रहे हो, ये डेबिट कार्ड एक्सपायर हो जाता है या कहीं पे गुम हो जाता है या चोरी हो जाता है, तो इन केस अगर आपके साथ ऐसा ना हो, मैं एक आपको एग्जांपल दे रहा हूँ, अगर ऐसा हो जाए तो आपका जो डेबिट कार्ड जो इशू करवाओगे तो इसमें आपको 0 रुपये यहाँ पर चार्ज देना होगा, मतलब कोई भी चार्ज नहीं है, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। एंड ये अगर आपका डेबिट कार्ड एक्सपायर भी हो जाता है तो भी आपको वहाँ पे कोई भी चार्जेस नहीं लिया जाएगा। 0 रुपीज़ चार्जेस में आपका डेबिट कार्ड बाई पोस्ट आपके घर पर डिस्पैच कर दिया जाएगा। सिंपली बोलूँ तो ये जो डेबिट कार्ड है वो permanently and life time free debit card है। इसमें आपको कहीं भी किसी भी तरह का कोई चार्जेस नहीं दिया जाएगा, बिल्कुल फ्री है। क्योंकि फ्रेंड जनधन अकाउंट का मतलब यही होता है कि मतलब जो लोग गरीब हैं उनके लिए जनधन अकाउंट यूज़ किया जाता है, उनके लिए जनधन अकाउंट ओपन करवाया जाता है। तो आपको समझ में आ गया होगा सारे चार्जेस। एंड काफ़ी लोग comment में ये भी पूछ रहे थे कि हम जनधन अकाउंट में कितना बैलेंस डिपॉजिट करके रख सकते हैं। तो फ्रेंड्स आप इस अकाउंट में जितना चाहे उतना बैलेंस डिपॉजिट कर सकते हो, कोई भी लिमिटेशन नहीं है। लेकिन एक चीज़ ध्यान दीजिएगा आप एक बार में सोचोगे कि मैं 50,000 डेबिट कार्ड मतलब इस अकाउंट में डिपॉजिट कर पाऊँ, तो उसके लिए आपको पैन कार्ड देना होगा, क्योंकि जनधन अकाउंट बिना पैन कार्ड का ही ओपन होता है। आपको 50,000 डिपॉजिट करना होगा तो इसके लिए आपको पैन कार्ड का एक जीरोक्स कॉपी उसके साथ अटैच करना होगा, तभी वो बैलेंस डिपॉजिट होगा। बट अगर आपको 49,000 है या 48,000 है तो आप एक बार में डिपॉजिट कर सकते हो विदाउट एनी पैन कार्ड, ठीक है। तो I hope कि आपको समझ में आ गया होगा जनधन अकाउंट से रिलेटेड। कोई भी कन्फ्यूजन हो, कोई भी डाउट हो, आप मुझे पर्सनल इंस्टाग्राम पर मैसेज करके पूछ सकते हैं। लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है। तो इस वीडियो को यहीं पे एंड कर रहे हैं, मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए अपडेट के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।